देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, रे सब बड़ा बडेरा आवो जी, सब लोग लुगाया आवो जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
Choupal का सगला दर्शका ने राम राम सा। भाई ग्रामीण भाई बहनों, जद भी अपन स्वास्थ्य की बात करा तो सब पहले अपन अपने घर के टाबरा की, बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य की चिंता रहे। अपन सदैव भगवान प्रार्थना करा कि वे स्वस्थ रहे, निरोगी रहे। लेकिन आज बदलते मौसम के साथ बहुत सारी घातक बीमारियां दस्तक दे रही है। तो मन में एक ही ख्याल आवे कि कोई कहीं को वरदान है जो आप अपने परिवार ने स्वस्थ रख सका। तो जी हाँ, यान को वरदान है आयुर्वेद। आयुर्वेद को उल्लेख आपने ग्रंथा में, आपने वेदा में कर्यो गयो है। आयुर्वेद आपनी पाँच हजार साल पुरानी पद्धति है और अपना जो भी बड़ा बुजुर्ग है वे सब आयुर्वेद पे बहुत भरोसा करे है। आपने घर की रसोई के मायने बहुत सारो सामान यान को है, बहुत सारी चीज़ें यान की है जो अपन घर में ही उपचार कर सका। तो आइए आज ये Choupal के माध्यम में जाना आयुर्वेद के घरेलू नुस्खा के बारे में। और ये विषय पे जानकारी देबा खातर आपने सागे जो मेहमान पधारा है वे है डॉक्टर ओम प्रकाश दाधीच जी। ओम प्रकाश जी, के कार्यक्रम में आपको बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आप आयुर्वेद विशेषज्ञ है।
जी।
ओम प्रकाश जी, सब पहले आप बात करें आयुर्वेद को, तो मैं जी बार की कि अपना घर का जितना भी बुजुर्ग है वे आज भी चिकित्सा प्रणाली पर बहुत भरोसा करे, लेकिन जो अपना युवा है, युवा पीढ़ी है, वह इसके बारे में बहुत कम जानकारी रखे है। तो सब पहले आप माँ का युवा दर्शकों ने आप बताओ कि आयुर्वेद है काई।
देखो, आयुर्वेद दो शब्दों से मिलकर बना है, आयु और वेद। तो वेद का अर्थ है जानना, और जो आयु के बारे में जानकारी दे वो आयुर्वेद है। अब हमको ये भी जानना पड़ेगा कि आयु क्या है। अब आयु का मतलब अधिकतर लोग जो जानते हैं वो ये है कि जन्म से लेकर अब तक का जो समय बीता है वो आयु है। लेकिन हमारा जो आयुर्वेद है या हमारा जो दर्शन है, जीवन पद्धति है, वो आयुर्वेद है। और उसके बारे में जो आयुर्वेद है हमारा, उसका आयु का अर्थ है शरीर, इंद्रिय, मन और आत्मा, इन चारों का जब संयोग होता है तो वो आयु होती है। यदि हमारे शरीर में से आत्मा निकल गया, मन निकल गया या इंद्रियां काम नहीं कर रही हैं तो वो आयु नहीं है। तो शरीर के बारे में, इंद्रियों के बारे में, मन और आत्मा के बारे में जहाँ जानकारी मिले वो आयु है। इन चारों का संयोग आयु है।
और जिसमें इन सब की जानकारी हो वो आयुर्वेद है। अब आयु भी चार तरह की आयुर्वेद आयु होती है, एक सुखायु, दुखायु, हितायु और जो है दु, दुखायु। ये चार तरह की हिताहितम अहितायु। तो जो है चार तरह की आयु हुई। सुखायु जिसके अंदर हमको किसी तरह का सुखी सुख हो, शारीरिक और मानसिक रूप से हम किसी तरह से दुखी नहीं हो, वो हमारी सुखायु है। यदि हमको कोई रोग हो जाता है और उस रोग से हम पीड़ित रहते हैं तो हमको कष्ट होता है, तो वो दुखायु है। और हितायु वो जो हम परिवार के लिए, राष्ट्र के लिए, संसार के लिए क्या कर सकते हैं, जो हम अच्छे अच्छे काम कर सकते हैं शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से, वो हितकर आयु है। इसी तरह जो अहित आयु है उसमें आदमी शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से बहुत अच्छा होता है, लेकिन बहुत उल्टे सीधे काम करता है जिससे दूसरों को दुख पहुंचता है, जैसे डकैती करना, चोरी करना, ईर्ष्या करना, तस्करी करना, आतंकवाद, ये अहितकर आयु है। उनकी इस तरह की शरीर के अंदर सब तरह से स्वस्थ होने के बावजूद भी वो राष्ट्र के लिए, परिवार के लिए, संसार के लिए हितकर नहीं है, इसलिए वह अहितकर आयु है। तो ये जो आयु आयुर्वेद है जिसमें इस तरह के मानक दिए हुए हों कि स्वस्थ व्यक्ति होगा तो ये ये मानक है, वो स्वस्थ है। जैसे आज हम कहते हैं कि बेहतर यदि आपका बहत्तर बार हृदय धड़कता है, आपका बीपी इतना है, आपका श्वसन की दर इतनी है, पाचन अच्छा हो रहा है, चलते फिरते अच्छे हैं, सोचते अच्छे हैं, दिखता अच्छा है, सुनाई अच्छा देता है, स्वाद अच्छा आता है, तो ये सब क्या है, स्वस्थ की निशानी है। लेकिन इसी में यदि आप पास का दिखाई नहीं देता, दूर का नहीं दिखाई देता, सुनाई नहीं देता, बोलने में दिक्कत होती है, चलने में दिक्कत होती है, कहीं दर्द होता है, थोड़ा सा चलते हैं तो हृदय की धड़कन बढ़ जाती है, तो इस तरह की कोई भी रोग हो या जो शरीर को दुख देने वाली हो, परेशान करने वाली है, तो वो दुखायु है। और हितकर आयु और अहितकर आयु में मैंने बताई जो हम पूरे देश के लिए, परिवार के लिए, राष्ट्र के लिए, संसार के लिए जो अच्छे से अच्छा कर सकते हैं, उनको अच्छा दे सकते हैं शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से, वो हितकर, और इससे विपरीत जो करते हैं वो अहितकर आयु। तो ये जो जहाँ मानदंड बताए हुए हैं जिसको हम अच्छा कहते हैं कि ये सुखायु, दुखायु, हितकर आयु और अहितकर आयु है, ये जहाँ जिसके अंदर मानदंड और इनके खराब होने पर उनको सुधारने के तरीके, चिकित्सा जहाँ बताई गई है वो आयुर्वेद है।
जी, बहुत बढ़िया तरीका ओम प्रकाश जी आप बतायो कि जी आयुर्वेद भाई जीवन जीने को सही तरीको नहीं आप आयुर्वेद केवा। इसके साथ जी आप आयुर्वेद जो है अपनी पाँच हज़ार साल पुरानी चिकित्सा पद्धति है, तो आप अपने जीवन की तरीकों जुड़ेड़ी है, इसके बारे में आप बताओ।
देखो, हमारा जो आयुर्वेद है वो चिकित्सा पद्धति नहीं है, वो जीवन पद्धति है। हम कैसे जीवें, जिसको आज हम लाइफ स्टाइल भी कह सकते हैं, और वो हमारे संस्कृति के साथ जुड़ी हुई है। और उसमें सबसे पहले जो हितकर आहार है, आहार से आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य, ये तीनों चीज़ें जो शरीर के अंदर जरूरी है कि हम कैसा खाएं, कैसा पहनें, कैसे रहें, कैसे करें, ये सब कुछ बताती है। दूसरा, जिसकी निद्रा कैसे लें, कब सोएं, कैसे करें, और ब्रह्मचर्य हमारा जो गृहस्थ जीवन है उसको किस प्रकार चलाएं, ये तीन तिपाए हमारे यहाँ के हैं। इसके अलावा जो हमारी इंद्रियां हैं उनको हम किस प्रकार काम में लें, उनकी समीक्षा करें, और जो मानसिक रूप से है, जो किसी के साथ किस तरह के संबंध रखने हैं, किसी के साथ क्षमाशीलता क्या होनी चाहिए, सत्य बोलना क्या होना चाहिए, किसी को देना चाहिए या लेना चाहिए, ये सारी चीज़ें जो हमारी बताई हुई है और वो मन से जुड़ी हुई है, वो सारी चीज़ें इसके अंदर है। और वो आज से नहीं है, जब से संसार भगवान ब्रह्मा ने बनाया, सृष्टि की रचना की, तभी उन्होंने आयुर्वेद की भी रचना की और उसके अंदर बहुत सारी औषधियाँ बनाई और उनके साथ साथ हेतु, लिंग और औषध, जो इस तरह की चीज़ें बताई कि ये लक्षण हो तो ये चीज़ें रोग हो सकता है, और उसके लिए आपके आसपास ही प्रकृति के अंदर बहुत सारी औषधियाँ उपलब्ध है, उनको तैयार करें। तो औषध भी दो तरह की है, एक तो खाने पीने की चीज़ें हैं और एक अलग से लेनी है। तो खाने पीने की चीज़ों से ही यदि ठीक हो जाता है, हमारा हितकर आहार विहार रहता है, समीक्षा करके हम विषयों का सेवन करते हैं, तो किसी प्रकार के रोग होते ही नहीं है। तो उसी वक्त से जो ब्रह्मा ने सृष्टि की रचना की, आप पाँच हजार साल की बात नहीं करें, बहुत पहले से जब से सृष्टि की रचना हुई तभी से आयुर्वेद उपलब्ध है और भारद्वाज ऋषि से होता हुआ अवतरण होते हुए आज भी चल रहा है और लगातार चलता आ रहा है।
जी ओम प्रकाश जी, जी अभी आप आहार की बात करी हो तो यहाँ भी कहवे ना कि आयुर्वेद की मान्यता है कि अगर आहार सही है तो दवा लेबा की जरूरत कोनी, और अगर आहार गलत है तो आप कितनी भी दवाई लो आप स्वस्थ कोनी रह सको। आजकल आप खान पान की अगर आप बात करें, अपने जो पारंपरिक खानो है अगर आप अभी की बात करें भोजन की, तो अभी गर्मी को समय बहुत आगो है और इस टाइम में आप ज़्यादा मसाला खावा तो पेट में बहुत ज़्यादा जलन हो जाए, बहुत ज़्यादा तकलीफ हुआ है। तो एक है ना पोषित आहार बनावा को कहीं तरीको है, ई के बारे में आप बताओ।
मैडम, ये आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। यदि इस आहार को ही हम अच्छी तरह ढंग से लें तो हम बहुत सारे रोगों से बच सकते हैं। जो रोजाना हमारा आहार है वो किस देश में हम रहते हैं, किस काल में रहते हैं, हमारी कौन सी उम्र है, उसके अनुसार और किस प्रकार उसको बनाया जाए, ये सारी चीज़ें निर्भर करती है। और जैसे अभी गर्मी का मौसम आ गया और सर्दी गई है, ये ऋतु संधि काल है। जब एक ऋतु जाती है और दूसरी ऋतु आती है तो बहुत सारे रोग आते हैं, क्योंकि उस ऋतु के बहुत सारे खान पान और उसकी जो दिनचर्या है उसको छोड़कर हम नए दिनचर्या के अंदर आते हैं। तो अभी सर्दी की ऋतु गई है और अभी गर्मी की ऋतु आ रही है। तो अभी आपने देखा कि उसी तरह हमारी संस्कृति में कुछ त्यौहार भी बने हुए हैं। अभी होली गई है, शीतलाष्टमी गई है।
जी।
ये शीतलाष्टमी इसीलिए है कि हमको अब जो गर्म भोजन हम खाते थे उसको छोड़कर ठंडा खाना हमको खाना है। और ठंडा खाने में भी ऐसा नहीं कि बासा खाना है, ठंडे का मतलब है राबड़ी खानी है, छाछ लेना है, ओलिया लेना है, और जो दूसरी ठंडी ठंडी चीज़ें हैं, पुदीना है, प्याज है, उनका उपयोग करना है, नींबू का उपयोग करना है। लेकिन जो गर्म मसाले की चीज़ें हम खाते थे, जो पहले पकौड़ी खा रहे थे या गर्म चीज़ें खा रहे थे, उन चीज़ों को बंद करें और अभी दूसरी चीज़ें जो ठंडी चीज़ें हैं उनको लें।
जी।
और ठंडी का मतलब है जिनकी तासीर ठंडी हो, ऐसा नहीं कि शाम को बनाकर हम सुबह खाएं और शाम की रोटी बासी रोटी सुबह खाएं, ऐसा नहीं है। जो ठंडी तासीर के अंदर है उन चीज़ों को हम अधिक से अधिक उपयोग करें। उसके अंदर हमारे राजस्थान के अंदर छाछ राबड़ी है, पुदीने की चटनी है, धनिए की चटनी है, प्याज है, रोटी है। इसी तरह जो अभी केरी आ रही है उसका पानक, उसको उबाल कर और उसका जो झोल है वो बना सकते हैं। केरी की छाछ जिसको बोलते हैं, इमली का झोला है वो बोल सकते हैं। इन सब का उपयोग हमको रोजाना करना चाहिए, नींबू की शिकंजी आदि को। और पहनने के अंदर भी हमको कपड़े जो थे पहले ऊनी कपड़े वगैरह उनको दूर करके इनको पहनना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा जो ठंडी हवा है उसके अंदर रहना चाहिए।
जी, बहुत बढ़िया तरीका आप बताओ कि भाई आपने पोषित आहार लेनो चाहे, ज़्यादा से ज़्यादा इयान की चीज़ें खानी चाहिए जिसकी तासीर ठंडी हुए, छाछ, दही, लस्सी ये सब लेना चाहे। इसके साथ एक और चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँ कि एक आयुर्वेद के हिसाब से जब गर्मी का मौसम आगो तो एक दिनचर्या काई होनी चाहिए स्वस्थ शरीर रहे के लिए?
दिनचर्या और ऋतुचर्या ये दोनों चीज़ें अलग है, तीनों चीज़ें, दिनचर्या, ऋतुचर्या और रात्रिचर्या, ये कैसे होनी चाहिए।
जी।
दिनचर्या तो वह है कि आप सुबह जल्दी से उठकर रात तक क्या करते हैं।
जी।
ऋतुचर्या हमारी छह ऋतुएं हैं और उनके हिसाब से अलग-अलग उसके अंदर किस तरह हमको रहना चाहिए, रात्रि के अंदर हमको क्या करना चाहिए, ये तीनों चीज़ें। दिनचर्या में अभी ग्रीष्म ऋतु का प्रारंभ हो गया, गर्मी की का मौसम आ गया है, इसलिए हमको क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं ये बताता हूँ कि जो हमारा उठने का समय है वहाँ से प्रारंभ होता है। तो सुबह ब्रह्म मुहूर्त के अंदर उठे। अब ब्रह्म मुहूर्त क्या होता है? दिन उगने से डेढ़ घंटे पहले का समय। यदि आप उसमें उठते हैं तो बहुत सारे इस तरह के हार्मोन हैं जो स्रवित होते हैं और उन सेरोटोनिन वगैरह, डोपामीन, ये उस वक्त स्रवित होते हैं और उस स्रविन होने के कारण हमें दिन भर उत्साह बना रहता है। लेकिन वो स्रवित कब होते हैं? जब आप उस वक्त उठ जाएंगे। तो ब्रह्मचर्य जो ब्रह्म मुहूर्त है उसमें जल्दी साढ़े चार, पाँच, साढ़े पाँच तक उठ जाएं। उठते ही सबसे पहले सुबह सबसे पहले उषा पान, जो प्रातः का पानी है वो पिए। तो वो गुनगुना पानी पी सकते हैं। जिनको पित्त प्रकृति वाले हैं वो ठंडा पानी पी सकते हैं। जिनको जुकाम वगैरह रहता है वो थोड़ा गुनगुना करके और तांबे के लोटे में रखा हुआ पानी पिए। उसके बाद शौचादि से निवृत्त हों। निवृत्त होके थोड़ा व्यायाम और प्रातः भ्रमण करना चाहिए और भ्रमण करके उसके बाद में यौगिक क्रियाएं करनी चाहिए जिसके अंदर प्राणायाम भी हो और शारीरिक व्यायाम भी हो। उसके बाद में स्नान आदि से करके पूजा वगैरह करें, भगवान का नाम लें और अपनी दिनचर्या जो दिन की है उसको करें। लेकिन भोजन का एक निश्चित समय रखें और उसको रखें कि कितना खाएं, क्या खाएं और कब खाएं।
जी।
ऐसा नहीं कि आप किसी दिन नौ बजे खा रहे हैं, किसी दिन बारह बजे खा रहे हैं और कभी तीन बजे खा रहे हैं।
जी।
तो एक निश्चित समय है कि आप उस वक्त ही नौ या दस बजे का या ग्यारह बजे तक ग्रीष्म ऋतु के अंदर खाना ले लें। जो भोजन है वो उस वक्त करना आपको, और वो सुबह छाछ राबड़ी है, दलिया है, खिचड़ी है, रोटी है, या जो भी उस ऋतु के अंदर जितनी सब्जियां आती हैं उनका उपयोग कर सकते हैं। तो ये हमको एक ध्यान रखना चाहिए। तो हिता हितकर खाएं, थोड़ा मितासी मित मित मितव्ययता से खाएं और काल भोजी समय पे खाएं और अपनी इंद्रियों को वश में रखें कि किसी को मीठा अच्छा लगता है तो ऐसा नहीं कि मीठा ही मीठा खाए, या किसी को नमकीन अच्छा लगता है तो वो ही वो खाए। तो इन सब चीज़ों को रखें। और इस गर्मी की ऋतु में अचार है, नमकीन है, कचौड़ी, समोसा, पकौड़ी या बहुत सारे तले हुए चीज़ें और तेल की चीज़ें और मैदा, बेसन आदि की चीज़ों से दूर रहें, परहेज रहे। छाछ, दही, इमली का पानक, केरी की छाछ और दही, दूध, पुदीना, इन सब का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करें।
जी। बहुत बढ़िया तरीका में बताया कि आहार के साथ साथ अपनी दिनचर्या भी बहुत महत्वपूर्ण रहे है, योग करना भी बहुत ज़रूरी है शरीर के लिए। इसके साथ डॉक्टर साहब मैं एक और चीज़ आपने पूछना चाहूँ कि जी हाँ अभी लू बहुत चल रही है, आंधी बहुत ज़्यादा चल रही है, तो नाका के मायने कहीं मट्टी चली जावे, जुकाम हो जावे, कफ हो जावे, तो आपने घर की रसोई में यानी कि कौन सी चीज़ें हैं जो आप घर पर ही यहाँ सब चीज़ों को इलाज कर सका?
हाँ, ये आपने अच्छा प्रश्न किया। अभी लू चलने नहीं लगी, लेकिन अभी और ज़्यादा लू चलेगी।
जी बिल्कुल।
तो घर के अंदर एक तो पुदीना हमारे पास बहुत है और पुदीना ताज़ा भी अभी आ रहा है।
जी।
तो उस ताज़े पुदीने को पीसकर मिश्री के साथ उसकी का रस हम पी सकते हैं। घर में ही तीन चीज़ें मिला के एक अमृत धारा बना सकते हैं, कपूर, अजवाइन के फूल और पुदीने के फूल, पीपरमेंट। इन तीनों को मिलाने से एक अमृत धारा बन जाती है, जिसको हम लेके एक दो बूंद किसी भी पानी में डाल के ले सकते हैं, नाक पे लगा सकते हैं, सिर पे लगा सकते हैं, जिससे।
हम्म, हम्म।
और दूसरा, आजकल कोरोना का टाइम भी चल रहा है और मास्क आप लगाते ही लगाते हैं, तो ये जो तेज़ लू चल रही है, ये मास्क लगाने से भी उससे बचाव होगा।
जी। जी।
साथ ही साथ कोई भी तेल, हमारा सरसों का तेल, घी या तिल्ली का तेल नाक में लगाकर चलें, जिससे सीधा जाके जो ये अभी पॉल्यूशन, पॉल्यूशन हो रहा है या धूल उड़ती है, डस्ट है या परागकण जो आ रहे हैं जिनसे बहुत लोगों को एलर्जी होती है, वो सीधे जाके अटैक नहीं करें और वो वहीं रुक जाए, तो ये आप हम कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी। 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 जी।
दूसरा, यदि फिर लू लग भी गई आपको तो ठंडे पानी से नहलाएं, ठंडा पानी पिलाएं, जो शरबत वगैरह है कोई भी घर के अंदर, और कुछ भी नहीं है तो मैंने अभी बताया ही, पुदीना जो होता है उसको आसानी से लिया जा सकता है और ठंडे ठंडे पानी से पट्टी करें तो लू से बचा जा सकता है।
जी। हम्म। जी। जी, अ, बहुत बढ़िया बात आप बताई हो डॉक्टर साहब कि भाई है ना, मास्क की आप बहुत बढ़िया बात बताई हो कि मास्क कोरोना भी बचावे, साथ साथ अपन जो प्रदूषण है या फिर जो आंधी तूफान है बाऊ भी बचावे, अपनी रक्षा करे।
बिल्कुल।
इसके साथ, अ, डॉक्टर साहब एक थायराइड आज हर तीसरा आदमी में अपन देखबा ने मिला, खासकर अगर अपन महिलाओं की बात करा तो गर्भ धारण करबा में भी थायराइड में बहुत सारी, थायराइड की वजह से महिलाओं ने बहुत सारी परेशानियां देखनी पड़े और गर्भ धारण कर ले भी के बाद भी जी महिला ने थायराइड है फिर बहुत सारी मुसीबतों को सामना करना पड़े। तो आप माँ के दर्शकों ने आप बताओ कि थायराइड की तरीका आयुर्वेद में इलाज बताया गया है।
देखो, थायराइड हमारे एक अंतःस्रावी ग्रंथि है और उस अंतःस्रावी ग्रंथि से जो स्राव निकलता है थायरॉक्सिन, उसकी कमी के कारण यह हाइपोथायरॉयडिज्म होता है और यदि ज़्यादा निकला तो हाइपरथायरॉयडिज्म होता है। और इसके बहुत सारे कारण, इसका चिंता भी एक कारण है और सबसे बड़ा तो जो कारण है वो हमारी लाइफ स्टाइल, जो हमारी जीवन पद्धति है उसको, उसके कारण है। तो वो हम देश के अनुसार, काल के अनुसार, वय के अनुसार जो भोजन है या आहार है हम नहीं लेते हैं, उसके कारण ही होता है। जैसे हमारे राजस्थान के अंदर भी हम देखें तो अलग-अलग, जयपुर अलग रीजन है, वहाँ का खान पान अलग है, जोधपुर का अलग है, वहाँ पूरे बारह महीने बाजरी खाई जाती है। उदयपुर में यदि हम जाएं या बांसवाड़ा डूंगरपुर जाएं तो वहाँ मक्का खाया जाता है। तो ये अलग-अलग जगह का है। तो आजकल सब लोगों ने क्या किया है कि वहाँ के खान पान को छोड़कर दूसरे जगह के खान पान प्रारंभ कर दिए। इडली खाते हैं, डोसा खाते हैं, छोला भटूरा या बारह महीने कचौरी खाते हैं, पकौड़ी खाते हैं, नमकीन खाते हैं या बहुत सारी मिठाइयाँ खाते हैं। उससे हमारे जो शरीर की अग्नि है जो हमारा शरीर है वो अग्नियों के बल पे चलता है। तेरह तरह की अग्नियां होती है। तो सबसे पहले जो जाठरा अग्नि है हमारी पेट की, वो विकृत होती है इसके खान पान के कारण, और वो खान पान के अंदर आम की उत्पत्ति होती है।
जी।
आम क्या है? जो भोजन पूरा पका भी नहीं और कच्चा भी नहीं रहा और बीच की स्थिति के अंदर रहती है, और वो बीच की स्थिति के अंदर जो आम है वो जाकर हमारी थायराइड ग्रंथि के अंदर दो तरह के जो सेल्स होते हैं उसके अंदर जाके एक लेप कर देता, चारों तरफ से उस पर आवरण कर देता, और आवरण करने से वहाँ से जो होने वाले स्राव है वो नहीं होते।
जी।
तो इसका मुख्य जो कारण है वो तो एसिडिटी है। एसिडिटी भी तभी होती है जब आपने खाना खाया, खाना खाने के बाद पचा नहीं और वो पेट के अंदर पड़ा पड़ा सड़ने लगा, और सड़ने के ऊपर वो खटास उसमें पैदा हो जाता है, और वो ही रस जब जब हमारे खून के अंदर जाता है तो हमारा जो खून है उसका जो पीएच है वो क्षारीय है, वो क्षारीय प्रकृति का है, और वो जब अम्लीय प्रकृति में होता है तो वो जाके और सबको इरिटेशन करता है।
जी। जी।
तो ये चीज़ें जाके फिर टॉक्सिन्स पैदा होते हैं, एलर्जेंस पैदा होते हैं और उसको पैदा करता है।
हम्म।
तो सबसे पहले थायराइड को रोकने के लिए हमारा जो है वो खान पान को हम सही करें, एसिडिटी नहीं होने दें, और फिर जो भी चिकित्सक है, सब लोगों की प्रकृति भिन्न भिन्न होती है।
जी। जी।
किसी की वातिक प्रकृति है, किसी की पैत्तिक प्रकृति है, किसी की कफज प्रकृति है, किसी को कुछ अच्छा सूट करता है और किसी को नहीं करता, किसी को छाछ से जुकाम हो जाता है और किसी को छाछ अच्छी लगती है, किसी को दूध से दस्त लग जाते हैं, किसी को कब्ज हो जाती है, किसी को अच्छा रहता है।
जी। जी। बिल्कुल। जी।
तो ये उसकी प्रकृति पे निर्भर है, उसकी नेचर पे निर्भर है कि उसको क्या सूट करता है।
जी।
ये प्रकृति अलग अलग होती है, वातिक, पैत्तिक, कफज और द्वंद्वज, इस तरह।
जी। जी।
तो किसी चिकित्सक के पास जाकर उसकी प्रकृति का निर्धारण करवाकर और फिर उसकी चिकित्सा लें तो निश्चित रूप से जो थायराइड की बीमारी है उससे आप दूर हो सकते हैं।
जी। जी अ, बहुत बढ़िया बात आप बताइए कि भाई जो भी है थायराइड या कोई भी बीमारी हो, आहार बहुत ज़रूरी है, आहार संतुलित होना चाहिए। एक साथ ही आप गर्भवती महिला की बात करा तो अभी जो मौसम बदल रहा है, गर्मी को टाइम आगो, तो एक गर्भवती महिला ने की तरीके को आहार लेना चाहे, क्योंकि यहाँ कहवे ने कि गर्भ धारण करने के बाद में महिला ने दही नहीं खाना चाहिए, यानी कि बहुत सारी मान्यता है, तो आप महिलाओं के आहार के बारे में बताओ।
गर्भावस्था के अंदर ऐसा नहीं कि दही नहीं खाना चाहिए, लेकिन जो गर्भावस्था के नौ महीने हैं उनके अंदर आहार पर विशेष ध्यान देना चाहिए और उसको संतुलित आहार मिलना चाहिए।
जी। हम्म। जी।
और वही है कि जो संतुलित आहार हो उसका संस्कार कैसे किया जाए हमारे भोज्य पदार्थों का।
जी।
आजकल एक बहुत ज़्यादा प्रचलन है कि हम ग्रेवी बनाते हैं, उसमें प्याज भी डाल दिया, टमाटर डाल दिया, लहसुन डाल दिया, धनिया भी डाल दिया और बहुत सारी चीज़ें लेकर उनको पीस के और बड़े तेल के अंदर तलते हैं और फिर बहुत सारे मसाले डाले, उसी में दही भी डाल दिया, मलाई भी डाल दी।
जी। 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 जी।
तो वो हम सोचते हैं कि बहुत अच्छी चीज़ बनी है, लेकिन हमने बहुत सारे पौष्टिक पदार्थों को भी जहर में बदल दिया।
जी।
तो ऐसा नहीं करना चाहिए।
जी।
जो प्रकृतिस्थ है चीज़ें जिस रूप के अंदर है उनको उसी तरह हमको उपयोग में लेना चाहिए।
जी।
इस तरह जब हम मिलाते हैं, एमलगम करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को संयुक्त करते हैं, तो किसी का भी गुणधर्म नहीं रहता।
जी। जी।
तो हमको सब चीज़ों को मिलाते हैं वक्त ये ध्यान रखना चाहिए कि कोई विरुद्ध चीज़ें तो हम नहीं मिलाते।
जी।
जैसे इसमें मिला रहे हैं, मलाई मिला देते हैं या दूध या मावा मिला के और फिर उसमें मसाले डालते हैं, नमक, तो वो विरुद्ध हो जाता।
जी।
इसी तरह हम खटाई दे के और तेल के साथ मिलाते हैं, दही मिलाते हैं, तो वो भी विरुद्ध हो जाता, तो वो फ़ायदा करने के बजाय नुकसान करता।
जी। जी।
तो गर्भावस्था में इस तरह के जो विरुद्ध आहार है उनका तो हमको ध्यान रखना चाहिए।
जी।
लेकिन जैसे कई चीज़ें होती है कि देश विरुद्ध होता है, काल विरुद्ध होता है, प्रकृति विरुद्ध होता है, तो ये बहुत सारे अलग अलग विरुद्ध हैं। जैसे हम काल विरुद्ध है, अभी ये गर्मी का समय चल रहा है और हमको ठंडा खाना चाहिए, लेकिन अभी पकौड़ी खा रहे हैं हम, तो वो नहीं खानी चाहिए।
जी। जी।
या किसी को लहसुन खिलाना है तो अभी नहीं खाना है।
मतलब बिल्कुल आप यहाँ कह सका कि सादो खानो खानो है।
तो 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 सादा और हल्का खाना उनको खाना है और वो चीज़ें खानी है जो उस ऋतु में पैदा होती है और उस देश के अंदर पैदा होती है, वही फल खाने हैं जो उस ऋतु में होते हैं।
जी। जी।
ऐसा नहीं कि सेब जो है सर्दी में पैदा होता है और अभी आप कोल्ड स्टोरेज का खाओ।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अभी जो मिल रहा है आपका तरबूज मिल रहा है, खरबूजा मिल रहा है, या अभी लीची आएगी, चीकू है, उन सब चीज़ों को भी आप खा सकते हैं।
जी। जी।
लेकिन उसमें संतुलित आहार हो और हमारे घर के अंदर जो दूध, दही, घी ये हैं उनको लें, सब्जियां लें, लेकिन उनको बनाने में ये ध्यान रखें कि वो विरुद्ध नहीं हो।
बहुत बढ़िया बात आप बताइयो कि भाई आपने घर को बण्यो खानो ही जो अपनी गर्भवती महिलाएं हैं माने खानो है, खानों में मिर्च मसालो गरम मसालो नहीं डालना, एकदम सादो खानो जो हुआ है वो बनानो है। और साथ में जो ई मौसम में जो फल फ्रूट आ रहे हैं, सब्जियां आ रही है, बने ज़रूर खानो है। ई के साथ डॉक्टर साहब अभी कोरोना वायरस को खतरो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, देश पर ही नहीं पूरे विश्व पर बढ़ रहे है, तो ई में आपने इम्यूनिटी ने स्ट्रॉन्ग रखबा खातर काई आपने खानो चाहे काई पीनो चाहे, ई के बारे में आप बताओ।
देखो, ये जो इम्यूनिटी है, व्याधि क्षमत्व है या रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारी है, उसको बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए?
जी।
उसके लिए ऐसा नहीं कि कोई आपने एक गोली खा ली और एक इम्यूनिटी बढ़ गई।
बिल्कुल। जी।
यदि बढ़ भी जाएगी तो वो हम कर सकते हैं। अभी जो टीके लग रहे हैं, वैक्सीनेशन है, वो भी एक इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ही है।
जी। बिल्कुल।
लेकिन हम किस प्रकार हमारी इम्यूनिटी या रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रख सकते हैं, उसमें वही है कि आप हितकर आहार विहार करो जो आपको सही रहता है, विरुद्ध आहार विहार नहीं करना है।
जी।
दूसरा, साथ के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको खाने से आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, जैसे गिलोय है, तुलसी के पत्ते हैं, वो आपके घर के आसपास ही मिलते हैं।
जी केवन जी। जी।
तुलसी प्राय प्राय सभी के घरों में मिलती है।
जी।
हल्दी आपके घर में मिलती है, धनिया है, काली मिर्च है, दालचीनी है, ये सब चीज़ें आपके घर में मिलती है। लेकिन कितनी मात्रा में लेना है, कब लेना है, कितने दिन तक लेना है, ये निश्चित रूप से आपको पता होना चाहिए।
बिल्कुल।
अभी जब कोरोना चलने लगा तो सब लोग एक काढ़ा पी रहे कि दालचीनी, इलाय, वो तुलसी के पत्ते, काली मिर्च, सौंठ और गिलोय, इन सबको मिला के खूब पी रहे हैं और उनको जलन हो रही है, तो वो उल्टा नुकसान कर रहा है।
जी। बिल्कुल। हम्म हम्म। जी।
तो अभी गर्मी का मौसम है और उसमें आपको गिलोय पीना है, लेकिन गिलोय को केवल उबाल कर ठंडा करके उसमें मिश्री मिला के अभी ले या शहद मिला कर ले।
जी। जी।
काली मिर्च एक या दो ले, लेकिन उसको घृत के साथ ले।
जी।
हल्दी का पाउडर लें, लेकिन उसको दूध में उबाल कर लें जिससे उसकी गर्मी कम हो जाए।
जी।
दालचीनी का पाउडर या दालचीनी पूरी की पूरी आप किसी सब्जी में डालकर ले सकते हैं जिससे उसका सीधा असर नहीं हो। या आपको पाउडर भी लेना है तो थोड़ा दूध के साथ लेना है। तो इस तरह आप मैनेज कर सकते हैं। इसी तरह और भी बहुत सारी चीज़ें जो हमारी इम्यूनिटी बढ़ा सकती है। राजस्थान में अश्वगंधा, शतावरी, ये भी बहुत सारी मिलती हैं, उनका उपयोग किया जा सकता है।
हम्म हम्म
और अभी चैत्र का महीना है और चैत्र के महीने के अंदर नीम से इम्यूनिटी बहुत बढ़ती है।
जी।
नीम के ऊपर पुराने पत्ते झड़ गए हैं, नए कोपल आ रहे हैं, क्योंकि नया वर्ष भी आ रहा है, तो नए छोटे छोटे कोपल पत्तों को ले और करीब 10 ग्राम पत्तों के साथ 2-3 काली मिर्च लेके और थोड़ी मिश्री लेके सुबह सुबह चबाएं और उसके बाद पानी पी लें और आधा एक घंटे तक कुछ नहीं खाए पिए, तो आपकी इम्यूनिटी 6 महीने आगे के लिए बढ़ जाती है रोगों से लड़ने की।
हम्म। जी। जी। जी, बहुत बढ़िया बात ओम प्रकाश जी, आप माने हमारे कार्यक्रम में आर हमारे दर्शकों ने बताई कि भाई जो गिलोय पीने को जो तरीको है, सही तरीको है कि गर्मी के मौसम में अगर आपने गिलोय पीनी है तो भी में मिश्री डाल भी थोड़ा सा ठंडो कर पीना है, साथ में सुबह सुबह नीम का जो पत्ता है वे भी लेना है। ओम प्रकाश जी, आप हमारे कार्यक्रम में पधारे और हमारे दर्शकों ने आप इतनी बढ़िया जानकारी दी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत
भाई ग्रामीण भाई बहनों, आपने घर की रसोई के मायने बहुत सारी इयान की चीज़ें हैं, बहुत सारी सामग्री इयान की जो आप घर पे ही आपनो इलाज कर सका। बस आपने ध्यान रखबा की ज़रूरत है आपने आहार की और व्यायाम करबा की। इसलिए समय पर उठिए, व्यायाम कीजिए और पोषित आहार खाइए। आज ही चौपाल में बस इतना ही, फिर मिलशा एक नई चौपाल में एक नए विषय के लिए। तब तक के लिए राम राम साहब।
नमस्कार, राम राम।